हेलो फ्रेंड्स, shreya fashion में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और घंटी के बटन को ज़रूर दबाएं ताकि मेरे हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और फ्रेंड्स, साथ ही आप मेरे Facebook पेज को भी फॉलो करें। आज मैं आपको कौन सी मशीन खरीदनी चाहिए इसके बारे में बताऊंगी और क्या पर्पज के लिए खरीद रहे हैं और वो सभी मैं आपको बताऊंगी। यदि आप फटे पुराने कपड़ों को ठीक करने या फिर थोड़ी बहुत gharelu silai के लिए मशीन खरीदना चाहते हैं और बजट भी कम है तो आप हाफ शटल सिलाई मशीन ले सकते हैं। इसे हम domestic sewing machine भी कहते हैं। इसमें कौन कौन सी मशीन है वो मैं आपको बताती हूँ। जैसे उषा बंधन मशीन है या उषा आनंद सिलाई मशीन है और इसके अलावा आप Singer में भी ये मशीन ले सकते हैं और Singer की मशीन भी बहुत अच्छी आती है। ये सभी मशीनें जो मैंने आपको बताई है वो घरेलू पर्पज के लिए बहुत अच्छी मशीन है। इनमें से आपको जो मशीन अच्छी लगे वो आप ले सकते हैं। और दूसरे नंबर पे मैं आपको बताती हूँ कि यदि आप gharelu silai के साथ साथ आप थोड़ी बहुत बाहर की सिलाई भी करते हैं तो आप फुल शटल मशीन ही लेवें। ये हाई स्पीड मशीन होती है और सभी तरह के फैब्रिक इस मशीन से आसानी से हम सिल सकते हैं। मोटा कपड़ा भी हम बहुत ही आसानी से सिल सकते हैं। फ्रेंड्स, मेरी सलाह तो यही है कि आप घरेलू पर्पज के लिए भी फुल शटल मशीन ही खरीदें, क्योंकि इस तरह की मशीन में खराबी बहुत कम आती है और इसे आप लगातार यूज भी कर सकते हैं। और इस मशीन को अगर आप काफी टाइम तक यूज नहीं की और आप फिर यूज करते हो तब भी ये मशीन जाम नहीं होती है और इसमें ज्यादा आवाज भी नहीं आती है। और इस मशीन को हम industrial sewing machine भी कहते हैं। बहुत सारे जो फुल टेलरिंग का काम करने वाले भी फुल शटल मशीन ही खरीदते हैं। इस मशीन में मैं आपको एक दो मशीन बता देती हूँ, जैसे ये क्राफ्ट मास्टर और दूसरी है क्राफ्ट मास्टर डिलक्स मशीन। इन दोनों में आप कोई सी खरीद सकते हो। और इसके अलावा अगर आपको फुल शटल में और कोई मशीन अच्छी लगती है तो आप वो भी खरीद सकते हो। और तीसरे नंबर पे मैं आपको बताती हूँ, और यदि आप सिलाई के साथ साथ इंटरलॉक और पीको भी करना चाहते हो तो आप ये मशीन भी ले सकते हैं। ये भी बहुत अच्छी मशीन है। ये क्या कि सिलाई के साथ साथ इसमें दो फंक्शन और भी आ जाते हैं, जैसे इस मशीन में जिग जैग फंक्शन आता है जिससे इंटरलॉक भी कर सकते हैं और पीकू भी कर सकते हैं। ये मशीन कम बजट में बहुत अच्छी है। अब मैं इन मशीन में आपको बता देती हूँ, दो मशीन के नाम मैं आपको बता देती हूँ। जैसे एक है डिजाइन मास्टर और दूसरी है मैजिक मास्टर मशीन। इन दोनों मशीनों में आप खरीद सकते हो कोई सी भी। इन दोनों मशीनों में जिग जैग फंक्शन भी आता है और जो ये टेलरिंग का काम करते हैं वो लोग भी ये मशीन लेते हैं।
और फ्रेंड्स, इसके अलावा मैं आपको चौथे नंबर पे बताती हूँ, यदि आपको और हेवी मशीन खरीदनी है और आपका बजट भी ज्यादा है तो आप जैसे जूकी की मशीन ले सकते हो। ये मशीनें बहुत अच्छी आती है, किंतु इसकी कॉस्ट बहुत ज्यादा आती है, इसलिए इस मशीन को या तो ज्यादा बजट वाले लोग खरीदते हैं या फिर लगातार स्टिचिंग का बिजनेस करने वाले ही खरीदते हैं। और जिनको शौक है ऐसी मशीन खरीदने का वो भी खरीद सकते हैं। जैसे जूकी की लॉक स्टिच स्विंग मशीन, बहुत हेवी मशीन है ये, बहुत ही हाई स्पीड और स्टिचिंग करने में भी बहुत अच्छा लगता है इन मशीन पे, और स्टिचिंग भी बहुत बढ़िया आती है। और कितना भी मोटा कपड़ा हो आप बहुत ही आसानी से उसको सिल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। और पांचवें नंबर पर मैं आपको सिलाई मशीन बताती हूँ। यदि आप सिलाई के साथ साथ ब्यूटीक का काम भी करते हैं तो आप इसमें ऑटोमेटिक सिलाई मशीन भी ले सकते हैं। ये मशीन मल्टी फंक्शनल मशीन होती है। इसमें इंटरलॉक, पीकू, काज बटन, डेकोरेटिव स्टिच भी कर सकते हैं। और इसके अलावा इसमें साड़ी में फॉल वगैरह भी हम इस मशीन से लगा सकते हैं। और आप एम्ब्रॉयडरी भी कर सकते हो इस मशीन से। और इस मशीन के मैंने बहुत सारे वीडियो भी बना रखे हैं, वो भी आप देख सकते हैं। आप shreya fashion चैनल पर जाकर वो सब भी देख सकते हैं। इस मशीन में नीडल थ्रेडर भी होता है और थ्रेड कटर भी है और इसमें एलईडी लाइट भी है और बॉबिन वाइंडर भी है। ये सभी इसमें इनबिल्ट आते हैं, मतलब इसी मशीन में साथ में लगे हुए होते हैं, जिससे हमें धागा पिरोने में बहुत ही आसानी हो जाती है। ये मशीन ज्यादा स्टिचिंग पर्पज के लिए ठीक नहीं है, क्योंकि ज्यादा स्टिचिंग करने पर इसके पार्ट्स जल्दी घिस जाते हैं, जिससे हम इसकी रिपेयरिंग कराते हैं तो खर्चा भी बहुत ज्यादा आता है। इसका मेंटेनेंस हमें बहुत ज्यादा महंगा पड़ता है, इसलिए ये घरेलू पर्पज के लिए बहुत अच्छी है। इस मशीनों में मैं आपको एक दो मशीन बता देती हूँ। जैसे Usha wonder stitch सिलाई मशीन है, Usha Allure deluxe machine है। अगर आप थोड़ा बहुत काम करते हो और अपने शौक के लिए करते हो तो उसके लिए ये मशीन बहुत अच्छी है। और अगर आपको इसी मशीन में heavy duty मशीन चाहिए तो वो मैं आपको बताती हूँ। छठे नंबर पर मैं आपको बताती हूँ। यदि आपका बजट थोड़ा ज्यादा है तो आप इसी ऑटोमेटिक मशीन में भी और आती है इससे heavy duty मशीन, वो भी आप ले सकते हो। इस मशीन की लाइफ ज्यादा है और इसमें सभी तरह के फैब्रिक हम सिल सकते हैं। इसमें स्टिच फंक्शन भी ज्यादा आते हैं, जैसे मैंने आपको पहले वाली मशीन में बताया उससे इसमें और ज्यादा है। जैसे इसमें आपको एक दो मॉडल बता दे, मॉडल नंबर बता देती हूँ मैं आपको इसके। जैसे Singer की 4423 मॉडल है और Singer का ही 4432 है। और एक उषा का बता देती हूँ, उषा स्टिच मैजिक मशीन है। ये तीनों मशीन बहुत अच्छी है और ये heavy duty मशीन है, तो आप इनमें से भी ले सकते हो मशीन। ये मशीनें भी बहुत अच्छी है।
इस तरह से आप अपने बजट और पर्पज के हिसाब से मशीन का सिलेक्शन कर सकते हैं। और मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर की डिमांड रहती थी कि हमें कौन सी सिलाई मशीन खरीदनी चाहिए, इसलिए मैंने आज उनके लिए ये वीडियो बनाया है। फ्रेंड्स, आप मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। थैंक्स।